कि अच्छान पर नुक्सान अरे कहां हो तुम लोग साला ये तो नक्षा ही पलड़ गया कहा तो हम मिल बन करके उस जमिन पर सेवन स्टार होटेल डालने की सोच रहे थे और कहा ये सरकारी नोटीस आ गया अगर घाटा ही घाटा है तो सीक यूनिट करके सरकार खुद मिल पर कबजा कर लेगी मैं तो अब भी बोलता हूं वरकरों को बोनस बोनस देके मिल को शुरू कर लो वरना एक साही चोरी और इंपोर्ट लाइसंस के जरीए जो भी कमाते थे ह आज से जाएगा अरे काहे को देदे बोनस चौबीस सो वरकरों को पिछले छे साल से बोनस नहीं दिया है अंदाजा है तुम्हें कितना रुपया देना पड़ेगा विहारी अंकल मेरे हिसाब से तो बचने का यही तरीका है जिससे मिल भी बची रहे और गरीब वरकरों की क्या हमने गरीबों का ठेका लिया है अपनी तो भाई जी एकदम साब पॉलिसी है दस हजार गरीबों को मारो और एक अनाथ आश्रम को चंदा दे दो और बन जाओ दानवीर बिल्कुल ठीक हम अमीर इसलिए क्योंकि हमें गरीबों को गरीब बनाए रखने की टेकनिक आती ह बिल्कुल सही है मैं तो कहूं के मिल को आग लगा दो ना बोनस देना पड़ेगा ना कंशा लो आगे सिंगाल अंका तराज 11 बजे की मीटिंग आपकी मिस्टर तिक विज़ा अगर यह सोने जैसी जमीन सरकार के हाथ में चली गई तो आपका सेवन सार खोलके करोडों कमाने कर सपना सपना ही रह जागा मेरे सपने हमेशा सच हुए हैं जालान तुम विकार की फिकर मत करो जड़ा रवी को आ जाने दो सारी मुश्कलें चुटकियों में आसान हो जाएंगी मगर जमाई बाबू है कहां वो आए क्यों नहीं इस मीटिंग में वो दिल ली गया है का कृ mont कैसे एक मिनिस्टर के बेटे का केस लें आमें हाइक कोट में मिस्टर रवी पर किस्तिर फ्रे ψ वो इस्तर और ब tio यह कितनी मासूम लग्जिससा थे इसतरह का कुनो ग्वणेघर एढ गेल केल कि उन्हों कर काम उड़ कमीयोचेब है मिस्टर रवी मिस्टर रवी मिस्टर रवी मेरे बिटे ने रेप किया है अगर यह सच है तो मैं इसे जूट साविक करते हूँ ताजुब की बात है जट साब कि इंडियन पीनल कोर्ड में अगर खून की दफा 302 है तो बलातकार करने वाले की दफा उसके आसपास 301 या 303 क्यों ने क्यों बलातकार करने वाले को दफा 310 दी गई है जो मामूली जेब काटने या डराने धमकाने जैसे जूर्म के काबिल है इसका नतीज़ा यह है जट साब कि बलातकार करने वाले को सिर्फ साथ साल की सजा मिलती है मेरा बस चलता ना जट साब तो मैं बलातकार करने वाले को फासी की सजा दिलवाता फासी की सर रवी वर्मा आपके बेटे का केस लड़ रहा है कि उनके खिलाफ लेकिन बड़े दुख की बात है जट साब कि बलातकार का शिकार होने वाली बाइज़त और बेकसूर लड़कियों को अक्सर कानून से न्याय नहीं मिलता और वह इसलिए मिलाट क्योंकि मिस्रागनी जैसी आउरत ने बलातकार के लवज को हत्यार की तरह अपने फायदे के लिए इस्तमाल करती है और इन औरतों की वज़े से जब भी कोई लड़की सचमुच की फरियाद लेकर आती है तब भी कोई उस पर यखीन नहीं करता अब्जेक्शन मिलाट मिस्टर रवी तो मेरे मुवक्री के दावे कोई जूटा ठहरा रहे हैं जबकि मैं तीन तीन गवाँ पेश कर चुका हू जिनन में स्रागिनी को बुरे हाल में मिस्टर बीजे के कमरे से निकलते भी देखा हैं लगता है कि मेरे काविल दोस्त ने उन लड़कियों के बारे में नहीं सुनाया है जो खुद अपने हाथ से अपने कपड़े फाड़कर चीक ती चिलाती तमाशा खड़ा कर देती अब अब ब्लो मून के रिसेप्शनिस्ट वेटर और गेटन मैं चाहूंगा कि उन तीनों को लाकर कट घरे में खड़ा कर दें क्यूंकि अब तक उन्होंने अदालत को सिर्फ उतना ही बताया है जितना उनसे पूछा गया है उन लोग ने अदालत को यह नहीं बताया है कि उन्ह अच्छ लाग तो नहीं लेती होंगी तो तुमने मिस्टर विजे से डिमांड किये थे यह बास्टर में तुम्हें जान से मार डालूगी मुझे कोई ताजुम नहीं होगा मिस्स रागनी क्योंकि चो लड़की धंदा कर सकती है प्लैक मेल कर सकती है वो खूंदी कर सकती है की वें जdog मैं तो इसे कोई यह पैसे की पैसे नहीं लिए स nei कमिह पैसे कर नहीं मुझे बुलने दी जी को मिलोड मिस्टर मुझे- मुकमा को गलत तरन दे रहें मिलोड यह रही मिस्स रागनी की निभ चिन्वह निइत台 ही हजार रुपय देकर उसकी साथ राद गुजरी है कि उनमें से कई इस अदालत में भी मौजूद है आपने जूटे गवाब पैदा किया है आपके तीन गवाबी इसमें कौन सी बड़ी बात है रिश्वत देकर आपने उनको भी अपनी और कर लिया होगा आप मुझे बड़ा संगीन जुर्म लगा रहे हैं पाप्डिक प्रॉस प्रवाई दस मिनिट के लिए मुल्त भी की जाती है एक शरीफ औरत को बाजारू औरत साबित करके आप अच्छा नहीं कर रहे हैं मिस्टर रवी यह तो कुछ भी नहीं है अभी तो आपकी मिस रागनी पर मैं एक तावा और भी ठोकूंगा मानहानी का दस लाग और प्लाक में लागनियर यह मुकदमा अगर में वापस ले लूँ तो क्या वायदा कर थे कि रागनी पर आप ब्लैक मैल और मानहांनी का दावा दायर नहीं करेंगे या कि रॉय कर तो कमाल दिया मिस्टर रवी यह एक फीज़ और हाँ वादे के मुताबिक यह 17 एकड़ के फामाउस के कागजात हैं जो आपकी पत्नी के नाम है आएंदा अपने बेटे से कहिएगा कि रीव वेप ना करें वर्ना मैं अगली बार दुग नीफीस लूँगा अगली बार दुग नीफीस लूँगा परदेशिया इतना बता सचना परदेशिया इतना बार दुगा किर देशिया इतना बार दुग है किर दो बुद्रत कीचर देल जटाई पोचर गीव आगल पुरमाई परदेशिया इतना बता सचना तिरी कौन हुमें? मेरे रिष्टाओं में तेरी संसो की हैं दोरिया मेरी जान है तू ये जान ले तू मेरी जान तूमसे मतलब कल आने वाले थे और राज आ रहे हो गारी से पोल रहे हो मेरे तूमारे दुष्मन मैं जल से जल दुआ पाँच रहा हूं लेकिना इस जोश को ठंडा मत पड़ने देना शट अप ताई हां विटिया उनका फोन आया था फ्लाइट कैंसल है कम से कम दो घंटे और लगेंगे अरे तो दो घंटे तो दो घंटे बीथी जाएंगे ना अब फिर पूजा बिटिया भी तो आती होगी तू संसे फिर क्या फाइदा हेलो हेलो अब क्या कर रही हो जान मरने की तैयारी कर रही हूं सोच रहीं पंखे से लटकू या अपनी उंगलिया बिजली के प्लग में डालो अरे तुमारे अगली फ्लाइट का क्या हुआ हो जाएगा हो जाएगा जान का जान के लिए इंतजार करने का मजा ही अलग है सब तो जबर कर फल मीठा ही मिलेगाे अई एक थे तुम बहुत अची बाते कर लेते हो सामने आऊ तो बताऊं अगर आ गया तो क्या कर लोगी दुपोश के पाथ दूगी फिर फिर तुमारे टाई किंचे कर एक तरह दूगे तुमारे जूते निलकार एक तरफ फैंगे फिर कसके भी किस दूंगी साड़ी फोन पर करों किया वहोँ फोन पर तो सिफ मेन्य पूछ रहूं मेरी जान काना तो पलंग पर खाएंगे यह रांस कि अवडिया रास्कले शर्वेसरा मेरी जान I don't believe this आदे पीजो सेफाने में मज़ा मज़ा आता है इक हम हम तो रोचा है कि हमोड देहे तेरी मूड की तो अरे तो नहीं चोड़ों को तुझे मूड में अब भी बनाता हूं तेरा मूड हुआ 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 है हुआ है तुम सांस लेती हो तुमेरा दिल धड़कता है जब यह ओट खुलते हैं तो लगता है कि तुमने मुझे चुपके से पुकारा है यह आखे जब जब इन आखों को देखता हूं तो ऐसा लगता है कि रिष्टों के समुदर में टूपता जा रहा हूं टूपता जा रहा हूं अरे छोड़ दो ना अरे देखने तो हलो हलो पापा हां मिठे रवी आगया हां हां पापा आगय थे हां हां काफी देर हो गई हां बुलाती हूं हां रवी पापा का फोन है तो ना बात करो हाई डाड वेलकम बिटे फ्लाइट लेट थी क्या हां डाड अच्छा एक अरजेंट मीटिंग आन पड़ी डाड ऐसी भी क्या मुसीबत आ गई तुम क्लब पहुंचो वहीं बैठकर डिस्कस करेंगे ओके डाड वीड़ी दाड़ी डाड खहरे थे जरूरी मीटिंग है क्लब जाना है के ट्रेटी पाई आज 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 मेरी छोटी गुडिया पापा आगए हां विकरिंग लेट डाव अब बैटी आपकी नाना जी ने बुलाया वही है पापा मैं भी जाओंगी ऑपकी एक्जाम से बिटा ने मैं भी जाओंगी आप ड्यारी के कपड़े खराब कर रहे है क्लेए इज दर आज पुजू कर देटी इने वह पाई राजा यह जो चनाम रिख बहुत बुरा जमाना चल रहा है लिवर्टिया तुभी ले ताई इसको ज़र बहला देना इसका कैसा मुतर गया तुम फिकर ना करो मैंने तो तुम्हें भी बहलाया था अब मेरी चोटी गुरिया जूस पिएगी फिर क्या करेगी क्या था जब वो नाना के घर में थी तो उन प्रेग्स प्रेज्मादिया प्रेज्माटिया वे में तो हाई प्रेड़ी तुम्हे हाई झाल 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 आज अठारा जून है अठारा तरीक को क्या होगा आज के दिन मैं बाप बना था हाज अठार तरीक के पास एक खुबसूरत सा फाम हाउस सत्रा इकर का है फार्म हाउस का मैं क्या करूंगी अरे करना क्या है जान कार्टन में दौड़ोगी तित्लियों के साथ खेलोगी पता है यह सारी की सारी बाते में अकेले में तुमसे पहले भी कर चुका हूं यही कहा था और तुमने एक्जाक्ली यही जवाब दिया था कि मैं फाम हाउस को क्या करूंगी यही कि तुमने एक सीधी साधी लड़की को प्रोस्टिट साबित कर दिया यही तुमसे किसने का और तुमने उस आदमे को भी बाहिसत बरी करवा दिया जिसमें बाम कि कम मैं एक लॉयर हूँ जो केस मेरे सामने आएगा उसको लड़ना ही पड़ेगा ना चाहे पता हो तुम बुरा कर रहे हो पाप कर रहे हो पाप पुर्णे कुछ नहीं होता है जा अपनी हैसेत के मुताबिक अपना काम करो कि यहीं पुर्णे बेदान में ना करके पुर्णे का इनाम महां से मिलता है तो पाप की सजा भी वहीं से मिलती है अच्छी बात है अवे उपरवाले साहब कि अगर मैं कोई पाप करूं तो इसकी सजा मुझे देना इस तरो रहे डालें नहीं रवी आज के दिन तुम्हें भगवान से यह मांगूंगी कि तुम कोई पाप करो उसकी सजा मुझे ही मिले क्यों मोड का कचला कर रही हो कि सजा तो यह कहलाती है कि महबबत करने वाले को महबबत की जगे भाशन दो तुम्हें तो मेरी जान हो ना मेरा तेल मेरा चिकार मेरी महबबत क्पूमी कर दो कि तो कर दो चहरा तेरा चहरा सपना है मेरा चाहूं तुझे कितना न मुझे है पता चेहरा तिरा चेहरा सपना है मेरा चाहू तुझे कितना ना मुझे है पता पता है मेरा तुझे कितना है अधून्द कितना है खो गया ये इश्क में हमको क्या हो गया चाहत की ये जाने कैसी मन्जिल है हम कहा है ये बजाना मुश्किल है अब हमें इन ही रहों पे चलना है कुछ भी हो ये रस्ता ना बदलना है तरहाई दो प्रेमी कुई ना दे सरा चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहों तुझे कितना न मुझे है पता उल प्रेमी कितना ना दिए एः चाहों प्रेइए एच मुझे है ये जिस्म है खुश्बूओं से बना मैं हूँ तिरे प्यार का आईना तेरी छुन से बदन जलता है चाने कितनी रंगों में निखलता है चिंगारी है मेरी जलती सासों की गर्मी है ये मेरी प्यासी आँखों की मैं जासा सहरा हूँ सावन की दूबटाओ चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहों तुझे कितना न मुझे है पता चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहों तुझे कितना न मुझे है पता ना मुझे है पता ना मुझे है पता ना मुझे है पता ना मुझे पता ना मुझे पता ना मुझे है पता ना मुझे पता कर रात मेट्रोपुलिस मिल में भैयानक आग लग गई जिससे मिल जलकर पूरी तरह हाथ होगी और हमारे संबाद दाता वहां आप पहुंचे और म्यूनिसिपल कमिशनर सत्य प्रकाश से उन्होंने बात की जिन्होंने कहा कि वो नहीं मानते कि ये कोई हाथसा है पेश है एक यकीनना आग जानबूच कर लगाई गई है यह किस बिला पर आप कह सकते हैं सर आठ साल से मिल में घाटा दिखाया जा रहा है छे साल से मजदूरों को पूरी तंख्वा नहीं मिली ना कोई बोनस दिया गया चार मैने से मिल बंद है और 64 दिनों से मजदूर हड़ताल पर ब यह इत्तफाक नहीं हो सकता मैं इस मामले की तह तक जाओंगा इसकी पूरी जाच करवाऊंगा और जो भी आदमी जानमाल के नुकसान का जिम्मेदार है उसे कोर्ट में खसीट कर सक्स सक्स सजा दिल यह तो साला लक्षा ही उलट गया गईब हैस पानी में और साथ में हमें सब्सक्राइब भी ले गई सारा इस सत्यप्रकाश बड़ा इकड़का आदमी है जो कहेगा वह करके दिखाए तुम लोग बहुत जल्दी परेशान हो जाते हूं कि तेल देखो और तेल की धार देखो में आपका बहुत बड़ा फैन मिस्टर सत्यप्रकार आप कितने इमानदार और उसनों के पके इंसान है यह तो सारा शेह जानता है जबकि आपको तो सारा हिंदुस्तान जानता है मिस्टर अवी वर्मा मतलब की बात कीजिए यह यह आपकी सफ़ा गोई भी बहुत मशूर है चली मतलब की बात करते हैं मैं मेट्रोपॉलिस मिल के मालिक की तरफ साय हूं जिस मिल को आपने सील कर दिया है मिल तो जला दी गई है और मैंने जमीन पर कबजा ले लिया है उस जमीन पर मेरे क्लाइंट होटेल बनाना चाहते हैं जिसकी परमिशन मैं आप से लेने आया हूं होटल की इमारत तो दूर की बात मिस्टर अवी वर्मा मगर उस जमीन पर मैं आपको एक इंट तक रखने नहीं दूंगा तुम्हारे क्लाइंट ने सिर्फ मिल को आग नहीं लगाई बलकि गरीबों की जोपनियों को फूख दिया है कितनी कीमती जाने गई है उसमें पता है यहां सुनकर बहुत दुख हुआ लेकिन मेरे क्लाइंट हर मरने वाले की फैमली को पचास हजार रुपे देने के लिए तैयार है कि पचास हजार है कितना दुर्भग है मेरे देश का कि यहां पचास रुपिये देकर कोई वोट खरीद लेता है पाँच हजार देकर दंगे करवा सकता है पचीस हजार देकर किसी का खून करवा सकता है और अब 50,000 देकर गरीबों का मूँ बंद करवाना चाहता है लेकिन याद रखो मैं यह होनी नहीं दूँगा यह मूँ आदालत में चिला-चिला कर कहेंगे कि उनके घरों को फूख देने वाले उनके अपनों की हत्या करने वाले आपकी मिलके मालिक है आपकी अब बात बहुत लंबी खीच रहें मिश्टर सत्यप्रकाश है अपनी कीमत बोलिए ठीक सुनाया है अपनी कीमत बोलिए अभी आपने कहा कि मैं बहुत इमानदार हूं और को भी आप मुझे जिश्वत देना चाहते हैं यह मानदारी भी बड़ी अजीब चीज होती है मिश्ट सत्य प्रकाश कि एक आदमी दस हजार को ठोकर मार कर अपनी मानदारी बचा लेता है लेकिन अगर वो दस हजार दस लाक में बन जाते हैं तो वो सोच में पड़ जाता है और अगर करोड मिलता है तो कहता है चलो फिलाल ले ही लेते हैं मंदिर में 501 रुपे का प्रशा चड़ा कर माफी मांग लेंगे और आइंदा सीमानदार रहेंगे तो आप बताइए आप कितने का प्रशा चड़ाना चाहेंगे यह सर क्योंकि आप एक वकील है मैं आपको र राय देने की फीस लेता हूं मगर आपको मैं एक राय मुफ्ट में दे कर जा रहा हूं कि दर्या के बहाओ के खिलाफ तैरने की हमाकत मत कीजिए थक जाओगे दूप जाओगे बह जाओगे कि अब नाइस देसर अब कि अब आप करश्नगार तेरा अपरल ठीक रहेगे जैसा ठीक समझे भाई साहब तब तक तो हमारा करण भी आजाएगा चुट्टियों पर आज से हमारी बेटी तुमारी हो गए और तुमारा बेटा हमारा अरे विने के से नहीं आया आप तर यह लोग विने भी आ गया आओ बेटा विने आओ मैं आपको गिरफतार करने आया हूं कि विने बड़ों से इस तरह मजाक नहीं करते बेटे काश यह मजाक होता माँ लेकिन इन पर किसी पुर्शोत्तम जालान से रिश्वत लेने का इल्जाम है और बदकिस्मती से इन्हें गिरफतार करने की जिम्मेदारी मुझ पर सौपी गई है जबकि आप यह अच्छी तर इस तुम्हारी पिता समान है मैं तुम्हारी मां जैसे हूँ फिर भी हाथ चुड़ती हूँ तुम्हारे पां पढ़ती हूँ देखिया आप मेरा काम और मुश्किल मत किजिए मां जी चलिए सर्पीस अरे अरे कैसा फर्जे तुम्हारा जो सही और गलत में फर्ट नहीं देख सकता मत कर ये पाप बेटा मत कर ये पाप अगर इंपे बद्लामी के दाग लगेगा ये दो पल भी नहीं जी पाएंगे बसकरो सुषिला मुझसे इमानदारी की कीमत मांगी जा रही ह लेकिन तुम अपने आसो मत चुकाना है हो सकता है बाद में तुम्हें इनकी ज़रूरत पड़े चलिए इंस्पेक्टर भी नहीं बसकरो स्क्यूज में इंस्पेक्टर क्या मैं इंसे दो मिनिट बात कर सकता हूँ आल राइट अब भी कुछ नहीं बिगड़ा है सर आप मिल में लगी हुई आग की जांच रोख दीजे मैं आप पे लगे सारे इलजाम हटा दूंगा बड़ी हिम्मत है तुझ में लड़के मैंने सुना था जूट के पाऊ नहीं होते हैं उसे सच के सहारे चलना होता है यह सब किताबी बाते हैं सर और जिंदकी कोई किताब नहीं में आपकी बेटे जैसा है अरे डूब मरता मैं अगर मेरा बीटा तुमारी जैसे होता तुमारा ना कोई धरम ना कोई इमान पैसो की खातिर खुद की आत्मा तक को बेच चुके हो तुम नहीं नहीं मेरा बीटा तुमारी जैसा नहीं है नहीं है मेरा बीटा इसा अरे वह वो तो इमान की खातिर खुद को कुर्बान कर सकता है फर्द की खातिर अपनी जान दें सकता है देश के दुश्मनों के लिए आतंख है मेरा बेटा आतंख सब्सक्राइब कर लिए है कैप्टन करने इंस कमांड सर आउट और राज़ आउट आउट सर चाहनोंने बच्चों को चुपा के रखाए सर कि यार्द को तेड़ा प्सक अपना आतंग प्सक्राद का का यार्द आत्व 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 प्सक्ष्फ फटाव, भाव, पटाव! फटाव, परषू! फटाव! अच्छो कोठाएगा तू बच्छो कोठाएगा यू पास्डर्ड तेक उनकी आखों में छिपे हुए खौफ को देख यही खौफ में तेरी आखों में देखना चाहता हूँ हाँ यही खौफ खौब भौफ अच्छो कोठाएगा आख भर तू एंभ सुआ है सुआ है अच्छो कोर दो प्राउड अफीू केपितन करण हमें नाज है आप जैसे बहादूर अफसर पर बहादूर तो सब जो ते हैं सर हुम मैं वहरा सा लक्षी हुँ अंगड़ाख टीप ओडेच, लच लेखो टप लेखो मिस्नोट जैच ओ नीले नेनो वाला, तेरा लखी का भुतर, ओ पिये इश्क दा प्याला, होई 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 तेरा लखी का भुतर ना ना करके चोबारे से, कुछ बोलि गई वो इशारे से, कुड़ी मार गईल शिकारे से, दिल लेगाई लूटकुमारे से, चोरी चोरी चुपके चुपके कैसा चात उड़ा एप्टेर लेकी का पुट्तर, आए एप्टेर लेकी का पुट्तर, ओनिले में नो बाला, एप्टेर लेकी का पुट्तर मेरी खुल गई पटक दिनी अख जी, गैली दे विचो कौन लंगेया किते ओ होई ना होवे ओ जिदा शक जी, गैली दे विचो कौन लंगेया ओ दियो दिवा जैसी ने ठक ठक नी, गैली दे विचो कौन लंगेया दीवान बन के कान में कैसे जुमें है कितना है लग की जुम का गालक चुमें है सज दिलते फेर गई पेर गई दिलते फेर गई आरियो नील नैनो वाला दिल लेके की सेदा सुन मित्राना दिल फिर मोडीता दिल लेके की सेदा सुन मित्राना दिल फिर मोडीता जैसी मिसरी के जैसी बोल के हो हम जोलिक लख तेरा लख तेरा लख तेरा लख तेरा लख तेरा है तेर、「ले जुपके जुपके गयसां जादू डाला तेरा लग्की कपूतर, तेरा लग्की कपूतर, नीले नानो वारा, तेरा लग्की कपूतर, तेरा लग्की कपूतर, ती है, इस्क तापयाला, तेरा लग्की कपूतर, ओल्राइट जूट्स उनका इस मुकदमे से कोई तालुक नहीं यह मुकदमा मिस्टर पुर्शोत्तम का है जिन से रिश्वत इन्होंने लिए है इसलिए मिलॉड मैं आपसे दर्ख्वास करता हूं कि इदालत का और वक्त ना जाया करके आप मिस्टर सर्टर प्रकाश के एसिस्टन कमिश्णर और द मैं नीचे से शुरू करता हूं सबसे पहले मिस्टर सर्टर प्रकाश का अपना भरोसे मन पियन राम पाल सिंग्ग हाजिर हो अब मैं क्या बुरुजस सहाब छोटा मू बड़ी बात इन्होंने मेरी आखों के सामने ही रिश्वत ली थी कि अमाम सबूतों और गवाहों के बैयानात को मद्दे नजर रखते हुए यह अदालत शिरी सत्य प्रकाश को रिश्वत लेने के जुर्म में दो साल कैदे बामशक्कत की सजा का हुक्म देती है कि अब अब फिकर मत करना जी मैंने करन को बुला लिया है हम लोग हाई कोट में अपील करेंगे आप बिलकुल चिंता मत करना जी अब करना जी अब यह जो नहीं हो रोको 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 इने आप सुम्क लेक कि अभी el JAMES आप सुम्क ले अबो करेंगा! आप सुम्क को अरू कर दिया उसके लाठी में आवाज नहीं होती वकील उससे डर देवता जैसे मेरे पती पर पथर फैंकने वाले हाथ यह इन लोगों की नहीं है यह तो तेरे हाथ है तेरे इसका हिसाब भी तुझे चुकाना पड़ेगा याद रखना तू चलिए माजी माजी चलिए कोई मेरे क करन को भूब कोई करन करन तो आगया तूने इतनी देर क्यों लगा दी इतनी में तो उस वकील रवी वर्माने तेरे पिताजी को बेईमान साबित करके जेल भी बिजवा दिया बिटे जल्दी कर जल्दी जाकर उने छुडाला जा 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 चुडाला कहीं ऐसा नाओगी कि वह रवी बाबु वह क्या कांटे से कांटा निकालाया अपने मजा आ गया मगर भाई ये दो साल बाद वह वापस लोटेगा और फिर से हमारी फाइले खुलके बैठ जाएगा तब है जो आदमी दो साल की सजा काटके आता ना बिहारी बाबु सरकार उसे दोबारा नौक बिल्डिंग उठा लो ठीक है सबसे उचेपेंटास मेरा होगा बिल्कुल सर नेकी और पूछ पूछ और हाँ डैड आप भी बेफिकरी से अपने होटेल का काम शुरू करतीजिए मैं चलू ओके वाइज हुआ सिंगाल साहब सिंगाल साहब हमें तो तसली नहीं है साब को अ वो का हुआ को करने लगा आतम हत्या समझ यहां करो जेल में जब कोई मर जाता है तो उसे क्यों और जिस आदम्य कि आँखें बंध हो जाती पिर ना वह वो खुलता है człowie दइखें रखालोंने कभी केते माध पीं केदे म। Engram始еноency it's more than enough okay देखे क्वाइब अपनी ड्यूटी कैसे करनी है मत समझाहिया हमें बहुत अच्छी ट्रेय बहुत अच्छी बीटे को अपने बाफ से नहीं मिलने दे जहीं करकान्य क beasts करकान्य कमान्डों स्ट आस इंडमी है पर चैन क्या है मैं अज़ति मिलना चाहता हूँ खुरिए आप मेरे साथ और आज आए को तर्वाजा खुड़ोप्रीज को लुकर को दो यह कब वुद चर्वासाय पांच सुन्चाश ने आद्मा चार लेख्षट और खबर मिलते हैं इने लाश का पंचनामा शुरूर कर दिया पशनें रिष्ट दारां को भी इंफर्ण कर दिया दो जिद अ दो 5 ऐंड गरन बबबबी आ जिब बलिया ना दो जे ऐन आ दोजिद बबबबी में जटरण में बबबबबी अब जी बूलिए ना बबुझी इस डेट केप्टन जानता हूं कि मैं यह जान ना चाहता हूं कि इसमेदार कुछ आत्मात्या करने वाला खुद इपनी मौत का जिम्मेदार है कि आइए मेरे भाबुझी जिन्दगी से प्यार करते थे कि जिंदगी का सामना करने वाले इंसान थे वह वो आत्मात्या नहीं कर सकते किसने किया है इसने मारा है बबूजी को बन से क्वेड किसने क्यो जही। यह क्या कर रहे है आपक्र्ण कंड्रॉल ग। थीस कंड्रोल गok कर दो, हल दो ऑन शो कर तोर्ड़ मुटना वा झार शो wyn्हिं जो, हर घॉ सकुझा झारी पापा देखो मुझा ड्राइंग में थ्री साफ मेरे है यहरे जब फाइफ साफ मिलेंगे तब देखेंगे पापा नहीं अभी देखो यह क्या आपने ने टेबल खराक पर दिया पापा मुझा रहा है अब जाओ ना पाल्टी में ऐसे बच्ची को डाटे जा रहो कोई बात नहीं बेटा ममी आते ही जल्दी-जल्दी पूझा के साथ क्या खेलेगी विडियो गेम जल्दी पूझा के लिए जल्दी बेना चड़ना मिटली है जवी वर्मा इश्के, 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 अटरेश्के! हैं एश्के, इश्के, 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 इस्के, इश्के, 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 इश्क, इश्के, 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 इश्क बोले रहा तेरी आँख का काजल दिल है मेरा तेरे इश्च में पागल और उस यादा में क्या बोलू रहे ओ व्यार हमें व्यार तुम कितना करती हो यार मेरे यार हम पे कितना मरती हो आई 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 आउ को चलिए आजोयाद सिंपना apparent चने श्याब चने श्याब चने आउगल मतेरे हुसन का मस्ताना तेरी इस चाल पे मर जाना नशा तुझ में साफो तलका तेरी मस्तिका में प्यासा है मेरे पीछ है ये सारा जमाना डालना मुझ दे तु ऐसे जाना देख़ देखां तुन यू ना मैं गोश में आजाओ पहले नचे कुड़ीये मेरे नाल, नचे कुड़ीये मेरे नाल प्यार अले प्यार तुम कितना करते हो यार मेरे यारम्थे कितना मरते हो हडिक पॉपा पर ले पर ले वशाब शाब शाब पर ले पर ले वशाब शाब समझती हूँ मैं दिल जानी तिरी नियत में वेमानी बना के जूटे अफसाने छेड़ना मझ को दीवाने है तेरे तम से ये मेरी कहानी तेरे सिवा क्या ये जिन्दगानी तुझो कहे तो तुझ पे अजान ना जान लुटा तूमें लच माहिया मेरे नाल लच सोड़या मेरे नाल प्यार हमें प्यार तुम कितना करते हो यार मेरी यार हमें कितना मरते हो अरे बोले रहा तेरी आख का जल दिल है मेरा तेरे इश्क में पागल और उजी आदा मैं क्या बोलू रहे प्यार हमें प्यार तुम कितना करते हो यार मेरे यार हमें इतना मरते हो प्यार हमें प्यार तुम कितना करते हो यार मेरे यार हमें इतना मरते हो ए शोटिया, पालशुटिया कारते हैं तो यहार मेरे अच्छ! लिसें! लिसें लिए अच्छ! यह अच्छ! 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 जच्छ! लिसें। अच्छ! टीजित मेरे नच्छ! टीज़ वस्छ! लिसें। यह अच्छ! अच्छ! तो, चाह। ज danger! टीजित मेरे! तो! शOOOO हुआ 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 है कि अप है सिंगाल साफ उन दोनों को अपरेशन ठीटर ले गए सर गोलियां चलाने वाले को पहचान लिया गया है उसका नाम करंट सिंग है पिछले दिनों जेल में म्यूंसिबल कमिशनर सत्य प्रकाश ने खुदकुशी कर ली थी यह उन्हीं का बेटा है अफिसर पुरे शहर में नाकाबंदी कर दो और वाइरलेस पे मैसेज भीज दो कि करंट का जल्द से जल पता लगाया जाए यह सर कमिशनर मेरी बच्चों पर गुलियां चलाने वाला हम जल्द से जल्द उसे गिरफतार कर लेंगे आप बेफिकर रहें मिस्टर सिंगा आपकी बेटी और दामाड ठीक है ना हम रवी वर्मा को बचाने में काम्याब हो गए लेकिन एक गोली इनके दिमाग के हिस्से को चूकर निकल गई मुझे डर है कि कहीं वो अपनी आदाश नखो बैटे है इस्टिसमीं डॉक्टर पैशन को होशाब है एक्स्यूज मी मिस्टर रव्मा मिस्टर रव्मा बीस्प कुछ बात कीजिए वीज ट्राइटो स्पीक हां कोशिश कीजिए का अगी क्या हां आगी मुली मिस्टर रवी हां शुक्र कीजिए सिंगाल साब कि उनका दिमाग बिल्कुल खाली नहीं हुआ अगर उन्हें काजल याद है तो उम्मीद की जा सकती है कि काजल के जरिये उनको सब याद आ जाए बस यूं समझ लीजिए कि रवी के बंद दिमाग की चाभी सिर्फ एक है और वो है काजल करें यहां ब्यास कि आइल कन्वेद मेसेज आए यह तो बड़ी गणी मत हुई कि रवी के जगा काजल मर गई ने यह मत समझना कि मुझे अफसोस नहीं हुआ अफसोस जुरूर वह लेकिन अगर रवी मर जाता तो समझ लो कि हम सब भी उसके साथ मर जाते ना बात तो सौटका खरी है अरे भाई हमारे वो सारे काले धंदे वो स्विस बैंक के अकाउंट वो बेनामी जमीन जायदात का ह जल होनी चाहिए जब भी वो होश में आए अरे अब जो दुनिया में नहीं रही उसे क्या आस्मान से उतार राएंगे कि होसला रखी सिंगाल साहब बंसल जी कैसे होसला रखो कि दामाद है जो आस्पताल में जिंदगी और मौत से लड़ रहा है और बेटी जो हमेशा खाली साथ चुड़ गई है नहीं नहीं यह आपकी बेटी नहीं यह कैसे हो सकता है यह तो मैं कहता हूं यह सवाल ही नहीं होड़ता बंसल मैं मानी नहीं सकता कि यह हाँ सास सुर अंगन में सुए मैं सो उच्च बादे सास सुर अंगन में सुए मैं सो उच्च बादे घर के बाहर कर रखना मौ जुल्मी कर इशारे कभी कही से आहत आये कभी जुकुंदी खड़के दिल धड़के दिल धड़के दिल धड़के दिल धड़क धड़के जाया लिमा मेरी बोई आख बे फड़के दिल धड़क धड़के जाया लिमा मेरी बोई आख बे फड़के सयोरी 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 गोरी ये न चुपा, ये भेद बता, तेरी जो बने था, यू रंगा उड़ा, तेरी जो बने था, यू रंगा उड़ा सुपा सुपा सामी घर वाले जब जाए खरिया, चोरी चोरी घर के अंदर आजाए प्रियो, सुने कोई ना मेरी दुहाए, कहीं न हो जाए रस्वाए प्रियमा, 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 प्रि दिल भगदग भेल के जाया निमा मेरे वाल आग भी फड़के सर्योदी सर्योदी तेरा सही आम मारे बड़ा भाजी मने मारे अक्तिया करे आभावी दो बहरे में जोड़ा इसे शर्मत लेके आए उसके अंदर ना जाने वो कौन से चीज मिलाए पीदे है बिछ लोग चाए भसलस को आया महए ज़ह तपाए नूते बदर में यग नरगा एंग आग अंग में तर्द सताए नॢ़कर ना पर करवड लेके रात रात भर करण लेके मेरे जिवा में तड़ पे दिल धड़के दिल धड़के दिल धणक धड़के जाल मॉं बहुत आख भी फड़के का स्कित अंगल में सोगे मैं सु उच बादे गर के पाहर कर ख trip अब जो नहीं करे consistently कभी कहीं थे आप्रयाए कभी जो कुन्सी खड़के दिल दढ़के दिल धख दख दढ़के चाली इमा मेरी माई आख भी वड़के दिल दख धख दढ़के चाली मा alotमेरी माई आख भी वड़के मेरी रानी, मेरी चुन्मक चलो मैं मर गई राम किसमा ए इधर दे इती देर में आधी कर दी मुए ने थोड़ी सी तपी है है ना खरे दिखा रही है ला बीड़ी दे जी में साब चीज़ कजरी तुजो नाचे है ना छमक के तो कसम से जी यूं करे है कि अभी के अभी खेल जाओं कर ले कर ले मुझोरी अरव्याहा के बाद सारी की सारी अकट धरी रह जाएगी हाँ भले पधारे हुकों सेवा मैं तेरी चोरी चाहिए बंबई लेखे जाना है मैं तो बोलू जी कोई फिलों बिलों में आक्टिंग करने का तो नहीं है हुकों हां आक्टिंग ही करानी है तू दाम बोल यल्ले अरे चार-पांसो तो रोज ठीक कमाले हो छोरी चुप करो जी नसे में कुछ का कुछ बोल दो हो मैं तो बोलू हुँ चार-पांच सो नहीं हुकुम रोज का चार-पांच हजार कमावे महाली चारी और अगर हम लाख रुपया देकर तुमारा नक्षा यह बदल देतों कितना लाख अच्छा तुम बोलो तुम बोलो दो तीन चार-पांच लाज ठीक है का कहो तो आठ नौ तो बोलू हो अरे तु बोल दस दस बोल थीक है मैं तो बोलो मले भी साथ ले चला खुम जो दस भी सजाद ठीक सब्जा मनने दे देला आसी कड़ी में उबाल हमने चिडिया का नक्षा मांगा था हुआ चिडिये के घोसले का नहीं हुकुम आप तो अरी कज़ भारा सलाम बोल हुकुम ने गुड मॉर्निंग बोलू साब जी का करनू है को प्रोग्राम है तो भितर जा तेम है भी हुआ हुआ मैं तो बोलू हुकुम भाव ठीक बोलो जी मतलब अब भी तो नत भी नहीं उत्री है मारी छोरी की देखे भाई जी हमें कौन सौस लड़की इसे व्याह करना है आप लोगों का वरोसा हुकुम करी दागदार करके लोटा दोगे तो ऐसा कुछ नहीं होगा एसा नहीं होगा ना देखें ओधर काम खतम है और इधर आपकी लड़की वापस है तो बोलू जी छोरी आपकी गुलाम है ले जाओ बोस पीस दिन जादा भी गाताइ तो कोई अक्स्ट्रा चारज नी हम भी दिल वाले हैं जबी वर्मा बच गया जबी वर्मा खटवर से बाहर जब अधिक्टर सर्थ नपर ग्रमा को बचाने में दॉक्तर स काम्याब झाने इस विर्मा को बचाने में ड़कर स्कामयाब कि वे ते अर्षक ते टूंगा रॉटाए फट्टर्ट रॉटाए थाज थाज़ कि अर्षक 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 थाज़ अर्षकांग। करन भी यूइर अबने हत्यार फैंक दो नहीं जब तक मैं उसके करना यह सब उसके बाद करन भीया तुम यहां से बचकर नहीं जा सकते हैं प्लीज अपने आपको मेरे हवाले कर दो प्लीज करन पागल है क्या जिया पागल है यह जो मुल्क की सरहदों की हिफाज़त करते ना सर यह पागल ही होते हैं इनके लिए जिन्दगी सिर्फ एक मिशन है जो ठान लेते हैं करके ही दम लेते हैं अगर रवी को कुछ हो गया होता तो हम जानते थे कि करन यहां जरूर आएगा इसलिए हमने मिस्टर रवी वर्मा को पहले ही शहर से बाहर महफूज जगे पर शिफ्ट कर दिया है और इस वक गाजल नहीं सुन्दर सुन्दर जैसे कव्ताइज महाल सुन्दर होता है न वह सक्षटप्टर अनन का यह सैने टूरंट पर आंड जी से मेडिकल स्टोट जैसे खुब्षरत वाइन शाप चंचान गाट का गेड मुनिसीपालटी का गाडन है न ऐसा सुनतर बोल्डों मैं क एक बात बता है तुम मुझे काजल क्यों बोलता है इस ठीक में काला हूं देख सिर्फ काजल ही काला नहीं होता सुन्दर भी काला होता है काा बोलना मैं कांचल कर वंद üzer KarAAAA कर तो शुन्दर सुन्दर शुन्दर सुनुर में जंदर ऑनकल मैं के विवंद norm झी कर भी कोए थी ऐनकली ने से पहले आवाज दिया कर ढ़olie कर रावर है कhadow कि वेले में मैं सब कुछ दिखता है कहीं और को चीछ तूट जाता तो पेशन्ट को बहुत दिखाता सब कुछ पेशन्ट को बताएगा तो मेरे को क्या बताएगा मैं बोलता कुछ है सोचता कुछ और है क्या बोलती तू क्या मैं बोलू सुन सुना आथी क्या खंडाला खंडाला क्या आदमी है तेरा नमबर वाट कप से खाली है तुझे कुछ मालूम ही नहीं मेरे स्टैचू भाई निकाल दीना हवा निचोड़ दिया निम्बू दूद में डाल दीना हट्टी कबाब में यह क्या हो रहा है सर पेशन्ट का बीपी बढ़ गया है बीपी पेशन्ट का ने बीपी तुम दोनों का बढ़ गया है मेरा तूड़ी आए है आज फिर है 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 एलो रभी काजल इसकी नों काजल पर सुयट की विए पिनट की विए ओपरेशन करें दिखाल दीजिए उई-उई करता रहेगा सुन्दर काजल इसकी बीवी का नाम है जिसे बहुत प्यार करता था आज वो इस दुनिया में नहीं है तो क्या इसको मैं इसकी बीवी दिखाय देता हूं यह तो हमने सोचा ही नहीं सुन्दर काम कुरो यह कपड़ उतारो साड़ी और ब्लाउस पेंड कराओ हो सकता है इसे तुम्हें देखकर इसकी बीवी याद आजाए अगर ऐसा हो गया ना तो सारी प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम होगी नंने मुनने प्यारी परे बच्चे होंगे ऐसे होंगे तुम्हारा ऑपरेशन हम अगर मेरी साधी हो गया तो दिन्दिकी वर कुवारी मरेगी और यू करते रहेगी सुन्दर हो वी चुडे कजल आईगी तुम्हारी काजल अग्या का आना ही पड़े ग करते हैं कि उसे भी कांचान मिलता होगा ज़रूर आएगी वह आना ही पड़ेगा उसे अपके आगे हाथ जोटी उसे बुढ़ापे मेरी मिट्री पली बत करिए मेरी काजल की जगे एक नाचने वाली इस घर में आएगी जी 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 राम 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 एक बार देख तो लोता कहते हैं बिल्कुल काजल जैसी है खाक जो कहता उसके मूं में खाक ना तो मेरी काजल जैसी आज तक कोई हुई है ना कभी होगी है जाल भीतर चल अ हाहा काहे सिंग्हाल बाबू खा गई ना चक्कर अच्छा तो इनकी डूटी पे आए हूं मैं कहूं साब जी गुड मॉर्निंग बोलूं हाँ घनी पंटास्टिक से जावट कर रखिया सेटने अच्छा आपने प्रॉमिस किया ना आके वीडियो गेम खेलूंगी अभी नहीं बेटे अभी ममा थकी हुई है अरे पापा कहा है वो भी तो आपके साथ गए थे वो दिल्ली गए बेटे मामा आ गई है अब पापा भी आ जाएंगे यहां आप जाकर सुझाओ ताहिए पूजा को ले जाकर सुलात हो चोड़ तुझे तो पवित्र करना पड़ेगा राम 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 देखो यह बच्ची तो मने चोखी दिखे साब जी पर यह बुड़िया मने तेड़ी दिखे हम ऐसी बात नहीं करते अच्छी तरह बोलते हैं हम इने ताही कहते हैं मेरी बेटी थी न काजल उसको इन्हों नहीं पालपूस कर बढ़ा किया था हमारे लिए तो सागी हुई ना हां हां साब जी पर हमारे लिए तो सोतेली हुई ना आप समझा देना बेफजूर मेरी जो बोलो मुझाइगी जवी वर्मकाई उची निमालों कहां छुपा रखा है रवी वर्मकुन मुझे निमालों मैं सच बोलता हूं मुझे निमालों सच बोलता है सच बोलता है सच तो यह है कि मेरे बाबुजी ने तुझसे रिश्वत ली थी सत्यप्रकाश एक बाइमान अफसरता सब्सक्राओ कु करते तो याउपन सब्सक्राओन निमालाइक बाइक है कि भेखावेत causing सब्सक्राओन कि आपके निमालों प्रभी शुपन पाएव है कारे क्लिश्त यग तो निमिझे पर्वन मुझे هाब कि अ हम पाँ दे ले को अ कर दो दो कर दो कर दो कि अवीज कर दिस अ कि अवीज कर यहदा कि यह बदाओ फिर बेटां जिए टे थेर शीज कि अपिर अ अ बें आई अ हुआ है हुआ है हुआ है आगे या बैठना काजल अब गिरना नहीं संभाल कर बैठना मैं एक मिनिट में आता हूँ काजल पास्टर्ड तुने मेरे बापुची की जान ली और तू सोचता है कि तू बच जाएगा तेख मेरे दर्ब देख देख मुआप कैसी होती है देख देख शाबाज करन शाबाज जिसकी बहादूर के किस्ते में पड़ता था अखबारों में आज एक मुर्दे को मार रहा है ये मुर्दा नहीं है डॉक्टर ये मुर्दा मेरी गुली खाने के बाद होगा अच्छा खासा ये लगता है तुमने इसके हालत पर गौर नहीं किया देखो इसे गौड से देखो ना होश है ना एसास ना दुख जानता है न शुक जानता है ना जीना जानता है न उमन ना जानता है और यह हालात तुम्हारी वज़े से उए हैं क्या गुसूर था इसकी पत्ने का तुब धेवज़ मारे गई कुसूर तो मेरे सीधे साधे इमानदार बाबुजी कभी नहीं था तो इसलिए तुम अनाप्षर लोगों को मारते फिर होगे इसे मारों मुझे मारों सब को मार दोगे मिंत क्या होगा उससे तुम्हारे बापुजी फिर से जू उठेंगे बड़ी शांती मिलेगी उनकी आत्मा को यह जो तुम्हारे सीने में बदले की आग है ना उसकी तसली के लिए तुम इसको मानना चाहते हो मारो इसको जान से मार दो इसको वैसे भी एक जिन्दा लाश से ज्यादा कुछ नहीं है बड़ी मेंद कर रहा था मैं कि शायद मैं इसको एक नहीं जिंदगी दे सकाओ पर नहीं जल से जल ठीक कर इसे डॉक्टर टेसे जिंदगी जिस दिन तु इसे जिंदगी देगा मैं इसे मौत दूंगा बहुत क्या हुआ है कमाल की यह जेना इसके साथ मेरे चकर चल रहा था अगर इसका में बड़ा कभी न था वरना मेरी शायदी से हो जाती मेरे साड़े पांच बच्चे हो जाते है क्या हूँ आप नहीं सम्जा दूसरा सुन एक लड़का जा रहा था मुझसे भी काला सफेद कपड कर एक सदाजी ने देखा उसको बोलो तेरे पीछे काला काला डामर लगा हुआ है उसने का सदाजी मेरी पेंट पिक्षे से फटी हुई है क्या हुआ नहीं समझा तुने मुझे बहुत पकाया ना मैं भी तरको पकाऊंगा तीसरा सुन एक लड़का भागता हुआ है अपनी मम करते है तो बच्चे ने का ममी ममी एप्रिल पूल एप्रिल पूल हो राम ने था था डैड़ी थे क्षू तेरा बेयाच बहुत अई एक तेल किदा गों तो आरे रिए मैन कलम प्चर देखने के था तुने कैसे होता है कि मेरे बेगर मेरे को लेकार देंके तू हमने wahr तुम तो अउनको रभी! रभी! आने को रोको उसको! आने! रभी! अरोगो! आनुछ कोड़ आााााा! अजफ था रिज़ की नियुक्त वाँ वह एक पात करते ही वह एक पात कर से अजब आड जे तो तो औरत है कि बुल्डोजर देख मेरा क्या हल बना दिया पकड़ लिया है क्या पकड़ लिया किस्ते पकड़ लिया क्यों पकड़ लिया इतनी जल्दी हमारा साथ चुटने वाला नहीं है दोस्त नहीं जाने दूगा तो फिर दो चारो तरफ प्हल जाओ टाकु थे तरह प्लाइज कर दो करें यह सब क्या है मिस्टर सिंगाव क्या है डॉक्टर आनन यहां आचुका है का रवी तो ळूंत जानते हैं की कि य ignore को आप ड़ी तो ते थीक है नहीं मैं मिस्टर रवी को मुर्दा कह रहा हूँ रवी की तो हालत देखी है ना आपने उसकी जान को तब तक कोई खत्रा नहीं जब तक को अच्छी तरह से ठीक नहीं हो जाता डॉक्टर रवी अच्छा कब होगा जब आप काजल को उसके सामने लाकर खड़ा करतेंगे क्या हो आपकी काजल का वो तैयार हुई कि नहीं अधर कहां चली आ रही है इधर कहां चली आ रही है मतलब भूक लगी है कुछ खाने को लेने आए अधर चल उधर खबरदार जो मेरी रसोल के भीतर पाउधर आतो नचनियों का डेरा समझ रखा मेरे घर को उठाया मुह और चली आई भीतर ये ले खाना ठूस ले ले कि मर्वर का धरम करम सारा मिट्टी में मिला दिया है कि यह कहां चली गई अधि यह क्या है यह क्या मतबल बुढ़िया तू क्या समझे मने भूग्ती नहीं काटी भी दिखाओ काट के रख दूगी जिंदा चोड़ूगी तब न स्टैर्टी तो पुढ़िया सुस्री तेरी तो इंस्रीय तकरी करी कज्री की काटके पीस्के तकरे से देगी यहेजिद लग लग слption प्रॉट में ब davon लो भाफ मैं यहें सबाफ बत्रों अ कि अचर को प्राखो hah अक्रिंग लंक को अ अल्दी के अल काने अीजल ये वे ए स्किल ःज़ आजिए भाइ क्या हो रहा है था ही क्या हो रहा है यह बेटी तो खो चुका हूं सुचा शायद रवी की जिंदगी बचा सकूं जिसकी जिंदगी काजल के नाम पर ठीकी हुई है अब नहीं बचा पाऊंगा उसे अब नहीं बचा पाऊंगा उसे अब नहीं बचा पाऊंगा उसे अब नहीं को पुर्धेट से चुटका नहीं कि मैसे तुटप कई नहीं सफरेत हम पूद्टी है घानियाE अरह तेरिंग तो के मैं आई थी दोके में के कज़ी देख रहा पड़े लोगों का घर केसा होता है ऐसा होता है सालस इसा होता है जी जाती हूं और तेरे नोट भिच्वादू की तरे को में फिर मत कई हो की कज़ी ने कई नहीं है हाई राँ तरफ लिए अकमबकाती मारी ने तरफ अपर टॉसलीप काजल क्या हुआ पिछले साथ दिनों से पिछले सात दिनों से ना ये खुद सोता है ना मुझे सोने देता है अगर यह नहीं सुया अगर यह नहीं सुया तो मैं हमिश्या के लिए सो जाओंगा मेरे लिली शादि से पहले भीद्वा जाएगी नेरा बच्चा पैदा होने से पहले आनात हो जाएगा डॉक्तर साहब इसको नींद का इंजेक्शन लगा दिजिए सुन्दर इसको इंजेक्शन नहीं लगा सकते हैं तो मुझे लगा काजल सुर्मा बोल, बिंदी बोल, लिपस्टेक बोल, नेल पोलिष बोल काजल मस बोल, काजल मस बोल अरे तुमेव विद्याद्रविनम तुमेव तुमेव सरवमम देव देव हुम सारी सारी ओ, इस आल राइट, भूक लगी है, खाना दू या फिर बोतल ला दू, वहीं चड़ा ले, पेट भड़ जाएगा बोतल तोड़ दी न अम्मा क्या बोली तोड़ दी बोतल अब ना पिनने की उसके बाद क्या बोली अम्मा साब जी ने कहा था, जो मा जैसी उसे अम्मा कहें मैं अम्मा ना हूँ तेरी, ताई हूं काजल मुझे ताई कहती थी, ले अरे-अरे-अरे, काजल की जगे यह नहीं, वह है, बेजपे चल यहां बढ़ जो क्जिए कैसे खा रही है, ऐसे नहीं, गाजल यू खाती थी, उठा जम्मठ, जम्मठ उठा, ऐसे एसे मेरा आशीरवाद तेरे साथ है मेरा भगवान तेरे साथ है कि याद रग बच्ची तु एक अच्छे काम के लिए जा रही है कि मम्मी मम्मी पापा को साथ ही ले क्या रहा है मैं उनके बिना नहीं रह सकती कि अच्छे काम के अच्छे करिए थो की ये दिलकी वाला ओ दिलकी वाला ना जाने कब खो गया तुने ऐसे देखा के कुछ हो गया दिलकी वाला ओ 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 द कुछ हो गया, कुछ हो गया, मेरी लाद दिन दिवाला ना जाने कब को गया तुने ऐसे दिखा के कुछ हो गया दिखरो ऐसे आज मैं इन भूहों से छूटकी और जैसे फर्ष पे शीशा बिखर तूटकी दिखरो ऐसे आज मैं इन भूहों से छूटकी आज जैसे फर्ष पे शीशा बिखर तूटकी चाबा मेरी क्या कर गई आई हया हमें मर गई कुछ हो गया, कुछ हो गया, कुछ हो गया मेरी जाद दिन दिवाला ना जाने कब खो गया तूने ऐसे दिखा के बचवा गया आई हमें जाद आई हमें मर गया आई हमें मेरी जाद झाध कर दिखा कुछ हो गया, कुछ हो गया, कुछ हो गया, मेरे जाँ मीचे मीचे हम द्देगे द्दाते है, हाल पर देनिशे अपनी मुलाते है मिठी मिठी हवा भीगी भीगी रात है और बड़े दिशी अपनी मुला आत है ये सिलसिला क्यों नी चले सोजा मेरी सिर्फो तने हकच हो गया कुछ हो गया कुछ हो गया मेरी जाथ दिल्दी वा ला ला जाने कब खो गया तुने ऐसे देखा के कुछ हो गया तुने ऐसे देखा के ला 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 तुने ऐसे देखा के ला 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 तुने ऐसे पराण! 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 ठाइ कुस्यां ना सफर पिरूगेे मैंने तूर्खनुगे। कि अच्छा होगा कि हमसे पहले कुछ कि आ गए तो हमारी भी आला दिये ही होती शेड़ देखें किसी भी बात की चूक नहीं होनीचे हर काम मुझत्यदी से होना चाहिए लीजिए थैंक्यू माजी आप तकलीफ मत किया कीजिए मुझे अच्छा नहीं लगता है इसमें तकलीफ कैसी दामाच जी मुझे तो बुरा लगता है कि रात रात दिन दिन आप घर के बाहर पहरे पर खड़े रहते हैं और जब भी मैं अधर बैठे तो आप मानते ही नहीं माजी रिष्टे जब फर्स की रास्ते में आड़े आते हैं तो किस तरह चुपते मैं आपको समझा नहीं सकता जैसे आप ठीक समझें कि आपकी चाहिए सर आपका फोन है रात बहुत हो गई है बेटी पुलीस का पहरा भी सक्त है अब और इंतिजार मत कर अब करन नहीं आएगा भाईया और राखी बनवाने ना आए ऐसा तो कभी नहीं हुआ मामा मा बाया करन कि मेरे बच्चे कि और कब तक यूँ भटकता पहरेगा अब घर लौटा बेटे अगर लौटा अगर लौटा बेटे फर्ज की रह में सिर्फ आगे बढ़ा जाता है माम पीछे लौटा नहीं जाता वाह अपने आपको विनये के हावाले करते वो तेरा होने वाला बहनों यह बेटा वो ज़रूर तुझे कानूं से रहाय दिलवा देगा यह मेरी मा बोल रही है करन की मा वो सत्य प्रकाश जिसने भलाई अपनी जान दे दी लेकिन पैमानी के आगे खुटने नहीं टेके क्या यह उसी सत्य प्रकाश की धर्म पत्ली कह रही किस सत्य की रा बड़ी कठेल है इसलिए सहूलियत के आगे जुग जाओ इंसाफ की जगे रियायत की भीक मांगो क्या यही कह रही है मेरी मा हाँ बेटा हाँ सिंदूर पॉचकर जैसे दैसे सबर किया है मैंने लेकिन अग कि फर्स के रहा पर एक बेटे की बली चाड़ा कर मा इसलिए दुखी हो जाती थी कि काश उनके और भी बेटे होते तो वो इनसाफ के खातिर उनको भी कुर्बान करते थी और तू मुझसे कह रही है मा कि मैं अपने देवता जैसे बाबुजी के हत्यारों को माफ कर दू बा देखने के आज उनका बेटा क्या कर सकता है जिस बेटे के सर पर कफण बान कर उन्होंने सरत पर भीजदिया था कटने के लिए आज उनका वही बेटा इनसाफ की जंग में कितनी कुर्बानी दे सकता है वो देख रहे है माँ वो देख रहे हैं मैं अपने आदर्श पिता के मौत पर आसू भाकर बैठ जाओं नहीं तूने किसी कायर को नहीं जनम दिया सच्चाई कि इस जंग में अगर मैं मिट पी जाओ ना मा तो दुख ना करना फक्र करना बस भाईया बस आज की दिन ऐसी अश कि तुझे देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है दे सकते हो तो भरोसा दो भाईया कि अपना ख्याल रखो भाग्वान करें मेरी उम्र भी लग जाए मेरे भाईया को देर है जल दो उसे अब रवी को सिक्योरिटी की जरुवत पड़ेगी सिंगाल साब जो रवी आया था और जो रवी आप लोगों के साथ जा रहा है यह दोनों अलग-अलग इंसान है यह अपनी पुरानी जिन्दगी के बारे में सब कुछ बूल चुका है क्या मतलब मतलब यह सिंगाल साब अग्यों से आजी एक सीधा साधा साफ सुत्रा कोरे कागस की तरह है जैसे जैसे आप लोग इसे इसकी पुरानी बातें याद दिलाएंगे इसे आश्ता आश्ता सब कुछ याद आ जाएगा इसका मतलब जमाई बाबू पहले की तरह रवी वर्मा तो बन जाएगा ना हां ह संदर क्या बात है बंगडो प्यार कड़ते हो तो जताना भी चाहिए गले नहीं मिलोगे क्या हुआ पेशन्ट बनकर आया था दोस्त बनकर जा रहा है और मेसरा भी हुआ प्रभू तेरा धन्यवाद है यह सब कौन है यह वह अभी तक पकड़ा नहीं गया रवी जी बेठे हम चलते हैं मुझे इन लोग के साथ जाना है ठीक है मुझ तो मिठा करते जाए सेट जी मैं मुमीठा कर लो हाँ ताई रवी कोई खिला दो इसके साथ हम सब का मुमीठा हो जाए पापा देखो यह मैं हूं यह मम्मी है और यह पापा है पापा इंसरी तो क्या हुआ बीटे मैं तो रोज गिराता था नहीं पापा हां देखो ऐसे आज एसे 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 हापी फामेली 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 पार फज स्ट ए乐र, रभी तुम चलो इससे तुम्हारी जहन को खात्रा है रभी तुम चलो इससे तुम्हेरी का सल्ग को तर्ष्र को कया? रभी रभी चलो जोदी, रवी, जोदी, रवी, रवी, कुछ नहीं होना चाहिए, कमिशर साथ यही, यही खौफ मैं तेरी आखों में देखना चाहता था, वकील, हर बैमान और बुरे आदमी के सीने में खौफ भर देना चाहता हूं मैं, और यही सजा देना चाहता हूं मैं तुम जैसे लोगों को, सजा पारु करण भईया, करान भईया, हथ यहार भैंक दो, मैं कहता हुआ है, क्यान भईया, बहतरी इसलें, कि आप अपने आपको पुलीस के हवाले कर दीजिए, सामने से हज जव और नहिंए, वरना में तुमें भी गोली मार दूँगा, मारिये, तो मारिये ना, सारी कि स सारी खाली कर दीजे हो सकता है एक हाद मुझे छेट कर रवी वर्मा के भी पार निकल जाए हज्जा विने तू जानता है मा के सुहाग का बदला लेने के लिए मैं बेहन का सुहाग कुर्बान नहीं कर सकता हज्जा अर अरिजे जहाए है यभी वर्मा कि वो मुझे क्यों माना जाता है तुम यह सब मत सोचो कि वकील कितने मुकदमें जीते हैं एक आधाहार भी जाते हैं कई दोस्त बन जाते हैं और कोई दुश्मन भी काजल कि तुम रभी कुछ सम्हाल कर घर ले जाओ देखना ये परिशान नहुं काजल च्री ह suffer कर दोणे कि आधे को आधे बेंहार धा मने थारी जगे चाहिए जिकूने मने कजरी लेकि मैं तो चाहती हूं कि तुम यह गारी जगे लेझा आप देखो तुम ही मेरी जगें देखثy हो है पूजा और माउवा की प्यार दे सकती हो इसके देखा है मैंने इतना उपकार कर दो बहन मेरे उजडे घर को बशादो बन जाओ कजरी से काजर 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 कुछ कमी है तो, ब अजाए। दिरिली छोड़ी सारी खुदाई तिरी छोड़ी सारी खुदाई तिरी होगी होगी मैं सबसे पराई दिवाने इस माच पे किसका है पहरा मिलने की घड़ी है पल भी हठरा मिलने की घड़ी खुदाई पूरी जिन्द मेरी यह जिन्द मेरी यह रब से यह मैंने कहा मेरी जान है तू यह जान ले तू मेरी जान है तू यह जान ले तू परी देशिया इतना बटा से चिन्द मेरी रिश्चों में तेरी सासों की हैं दोरिया मेरी जान है तू यह जान ले तू मेरी जान है तू यह जान ले तू अब तू बिल्कुल पहले जैसे रवी दिख रहे हैं करुँद में वजएक बात नहीं से पहले तो इतना मुस्कूराते हैं तुम दीरया 10 छे बिल्कुल पहले जैसा रवी बनाना जरूर बनाना लेकिन Hello नई बात देख रहे हो इसे मत मिटाना हाँ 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 क्या हुआ बिटिया बिटिया नहीं ताई आप मुझे फिर से कजरी ही कहने लगिये भगवान करें वो जल्द से जल्द बिल्कुल ठीक हो जाएं मैं फिर से अपनी दुनिया में लोट जाओं फिर तो कोई प्रोब्लम ना होनी की ना राम कसम ही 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 कि वेल्कम रभी आ गया हमारा बबर इस जंगल में फिर से राज करने के लिए अरे हम तो पाहों का हाथ डालूंगा अपने जवाई बाबू के गले में अच्छा सुना है के ससुरा करन का बच्चा पक्ड़ा गया मैं तो सिधा माता के मंदिर चला गया था माथा पक्ड़ा छोड़ना नहीं जवाई बाबू छोड़ना नहीं सीधा फासी पर लटका देना करन को इजबार अपनी दादर वाली चाल का मामला एक बुठा बुठी की वज़ह से अटका हुआ है एक जुटा केस ठोक के है फिक दोनों को जुटा केस येलो और सुनो अरे जवाई अरे थोड़ा सांस लेने दू रवी यह हमारे होटेल का मॉडल यह उस मिल की जमीन पर बनना है जिसमें तुम्हें आग लगवाई था और यह है अपना सीफिस वाले बिल्डिंग का मॉडल जिसे आपने गरवा दिया था अफसोस वो पुर्शुत नहीं रहा जिसका यह सप यह टॉप फ्लो का पेंट हाउस मेरा ही है न है चीर्स यह यह न है यह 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 न है मिंस्पल कमिशनर उस सत्य प्रकाश की जगह और सुनो उस सुसरे ने जेल में आत्मत्या नहीं की थी हमने मारा इस से है आए है अकेले बैठी हो अरे यहां की वाइंग यह कोई गानामाना गाती है कसम से री गाना तो तू गाती है कले जब फाड़के चलाजा आज आज़ा गाले इंके सामने शर्मा मां चल चल उट सवाज सुनो जी सुनो आज इदर पेसल गाना होगा और यह गाएंगी हमारे जवाई बाबु के सान में गाले गाले सर्वावा चल शुरू हो जाँ किसी ने सच ही कहा है बुल रहा इन बैरन अखियन का हो जाकर देखे नादावी हो पहल आग लगाएं दिल में हार फिर परसाएं आग आग इश्वन करना इश्वन करना इश्वन करना इश्वन करना आ पिया लागे लगन बस तिरे नाम की पिया लागे लगन बस तिरे नाम की पिया लागे लगन बस तिरे नाम की तुझ पे बलिहारे जाओ कसर नाम की तुझ पे बलिहारे जाओ कसर नाम की मेरा सिंदूर है मेरा शिंगान है तू मेरी धरकने तू मेरा प्यार है रपस पस एक सौवात माँगो पिया हर चना में तेरा साथ माँगो पिया मेनी हर सास पे नाम तेरा लिखा मेनी हर सास पे नाम तेरा लिखा तुझ पे बरी वारी चाओ पस एक सारा मकी लागे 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 सब कहें ये लागे बुरी बला लागी लागी सब कहें ये लागी बुली बला दिल के दिशमर इस लागी पर किसका जोर चला मुझ में छाई है कैसी ये दीवानगी मैंने भाना तुझे अपना भगवान जी मुझ को सागंद साजन मेरे राम की दिल तरे मैं नहीं अब किसी काम की तेरी तहले जपे दम ये निकले मेरा तुझ पे बली हारे जाओ कसराम की पीया लागे लगन बस तेरे नाम की तुझ पे बली हारे जाओ कसराम की तुझ पे बली हारे जाओ कसराम की तुझ पे बली हारे जाओ काम करेगी ताप की बनवा दूगा तुझे सुभाज गई हैना मेरा लंगोटिया यार है मैं लगवा दूगा तुझे हां हां बस कले जा थंडा करते मिरा अजरा हां इंद्धा प्जाओ जाओ जाओ एुर भुरू भ्रूूऽ ऑदिए भख्रूघ एन कि भायं हुआ पोने यिदो औचिन वील कम ळोने उने सुड़ रखर, दोने लीद प्रियो कि ङले। उने किनिद मी Hiergypt ही वर एंद ओ कि वायं हिए्ष मे एजयो सुड़ूज, एर यद आषू रुक जा रवी लेव में बीवी को चुआ है अरा कैसी बी जिसे तो अपनी बीबी समझ आ है वो दॉस्ता रॉइ बेटे हम उसे दिख लेंगे तुम यहांसे जाओ हम उसका नक्षा बदल देंगे तुम जाओ पेटे जाओ हुआ है ज़िए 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 उसने मारा तो मारा सिंगाल साहब लेकिन आपने क्यों मारा इसलिए बेवकुफ कि उसे अभी असलियत नहीं बतानी है पहले वो ठीक हो जाए अपना काम पहले जैसे आपने हाथ में आ जाए उसके बाद कहेगा ना तो उस नाचने वाली को बंगले में डाल देंगे जी भर के उसका नाच देखते रहे ना समझा चाल अधा हुआ हाय है का रहे है कि अधा नहीं काजल तुम्णी नहीं कि मेरा अपमान किया है उनलोगों ने यह लोग अच्छे लोग नहीं काजल इना किस मूँसे कह रहे हो तुम भी तो उन्हीं में से एक हो शायद हूं पताए वो करन मुझ पर क्यों गोली चलाना चाहता सा क्योंकि तुम ने उसके मांदार बाप के दामन पर दाग लगाकर उन्हें जेल भिजवा दिया और शर्म के मारे उन्होंने आत्महत्या कर ली यही तो मैं बताना चाहता हू क्यों काजल उस भले आदमी ने आत्महत्या नहीं की थी इन्हीं लोगों ने जेल में उसकी जान ली थी यह लोग यह बात अपने मूझ से कह रहे थे और मैं मैं हमेशा उनका साथ देता रहा और तुमने मुझे कभी रोका नहीं क्यों काजल क्यों हो सकता है मुझे पता नह था कि भगवान मेरे पापो की सजा तुम्हें दे और वही हुआ कि करन ने गोलियां मुझ पर चलाई और वो सारी की सारी तुमने अपने उपर जेल ले कि ए भगवान कि तुने फिर भी मेरी काजल को मुझे वापिस लोटा दिया कि मैं सुपकार का बदला कभी नहीं चुका पाऊंगा लेकिन हां मैं प्राइश्चित करूंगा कि मैं अपनी पापो का प्राइश्चित जरूर करूंगा तुम किसलिए आये हो तुम यहां माजी मैं अपनी घलती कबूल करने आया हूं माजी मैं बहुत पच्टा रहा हूं बहुत पच्टा रहा हूं इस पच्टाने का कोई मतलम नहीं है क्या होगा इससे मेरे पती का स्वर्गवास हो गया मेरा बहादूर फॉजी बेटा हत्यारा बन गया नहीं अब चाहे भगवान भी तुझे माफ कर दे मैं माफ नहीं करूगी मुझे माफी नहीं चाहिए माजी मुझे सजा चाहिए और भगवान के हाथो नहीं तेरे हाथो मैं तुझे प्रत्यक्ष भगवान मान के पूछता हूं कि तुम मुझे बता कि मैं क्या करो मुझे कोई रहानी देखाई देती मां और तुही मुझे ब कोई तो सजा होगी मैरे जैसे गिरे हुए इंसान के लिए, कोई तो होगी हां सजा तो तुझे भी मिली है बेटा मैंने अपने पती को खो दिया है और तूने अपनी पत्नी को मैंने बहुत कोशिश की अपने करण को रोपने की पर उसके सरपर खुण सवार था गोलियां तो वो तुम पर चला रहा था मरन हो गया तुम्हारी पत्नी का भगवान उसके आत्मा को शांती दे जा बेटा जा मैं कौन होती हूँ किसी को सजा देने वाई कौन है वो बोल अपनी ताई समझ छुपा मेरी बच्ची क्या वो रवी तो नहीं हाँ हाँ सच तो यही है कि तेरी काजल गुजर गए तो तो फिर वो वो काजल नहीं काजरी है और हाँ है कि तेरी काजल का दूसरा रूम कि मैं भगवान से यही मांगूंगी कि तुम कोई पाप करो उसकी सजा मुझे ही मिले सचाई तो एक नगा दिन सामने आने ही थी अरवी कि बड़ी तबस्या की है कजरी ने तुमके एक नई जिंदगी देने के लिए कि आज कि जो तुम यह जिन्दा हो होश में हो कि कजरी की वज़े से हो कि माफ करना मेरे दोस्त कि इस जनम में तो तुमने कोई अच्छा काम किया ही नहीं लेकन हो सकता है कि पिछले जनम के तुम्हारे कुछ अच्छे करम या काजल के साथ तुम्हारा सच्छा फ्रेम जिसकी वज़े से आज तुम्हारे अंदर का शैतान मर गया और इंसान जाग गया अब देखो अपने आपको सिर्फ शिरीर नहीं ऐसे लगता है कि अंदर की आत्मा भी धुलकर नहीं हो गई है समखलो अपने आपको मुश्क लें तो अब आएंगी तुम्हारे रास्ते में सारी जंदगी तुमने जूट का सहरा लिया है सच का सामना करने में थोड़ी तक्लीफ तो होगी ना पट वैल अच्छा ने किया कि तुम अच्छे इंसान बन गया हो पैड़ लग बद बेस्ट अफ लग कि सारे मुहले की ओड़तों ने चान देखकर खाना खा लिया लेकिन एक तेरा ही करवा चौता नोखा है सवेरे से भूकी बैठी है कुछ खाले नहीं ताई अभी तो आता ही होंगे ना उन्हें देख लूं फिर खालूंगी अब नसुनती में तेरी पगलूई कुछ खाले तब न मिलेगा पेट के बच्चे को कुछ इस बच्चे की इतनी फिकर मत कीजेता है पता नहीं क्या लिखा है इसके भाग्य में कभी तो उनको पता चलेगा कि में काजल नहीं गज्री हूं कि एक नाचने गाने वाली वाजार 画त तब क्या उस बच्चे को स्विकार करेंगे ता है करना पड़ेगा उसे उसे स्विकार करना पड़ेगा क JACKRY क्या कुछ नहीं किया तूने उसके लिए अपना सब कुछ तो नौचावर कर दिया उसे बचाने के लिए अब उसके बच्चे की मा बनने वाली है तो इतना बड़ा बलीदान अगर अब भी स्विकार नहीं किया तो मैं तो यहीं कहूंगी कि बहुत अभागा है वो जवाई राजा तुम कब आए बिटिया ने करवा चोथ का वरत रखा है तुमारे लिए पहला ने वाला अपने हाथ से खिला दो मैं खाना लगवाती है इन लम्हों में दर्ग है किस मासम में प्यास है पहले पहले प्यार का एक एंसा एहसास है कि यहां दस्तखत कर दीजिए यह आपकी जमानत के कागजात हैं इतने सारे रुपों को इंतजा मानने कहां से किया यह जमानत मा जी नहीं दी है फिर इन्होंने दी है मिस्टर रवी वर्मा इतनी बात तेरे समझ में नहीं आती वकील के सत्य प्रकाश के खांदान में कोई रिश्वत महीं लेता यह रिश्वत नहीं है मेरी गलती का छोड़ा सा जुर्मान है बाकि जो भी और सजा तो मुझे दोगे मैं उसे सट जुका के कबूल कर लूँगा है थे अच्ट कर वकी से तेरे यहां गंजता हूं पच्तावा हो रहा है तुझे पराश्यत करना चाहरा है तू इस अधर रहा है तू दर रहा है कि मैं तुझे बहुत बुरी मौत मारूंगा अग अग बिए हरे यहां मारूंगा तुझे और इस बात दुनिया की कोई भी ताखत तुझे मुझसे नहीं बचा सकती है आप ठीक है ना सर्फ एक रास्ता है तेरे बचने का सिर्फ एक जनना चाहता है क्या मुझे भी इन सलाकों के पीछे मरवा दे जिस तरह तुने मेरे बाबुजी को मरवाया था सद्यप्रकाश जी क दुने मेरे बात का यकीन तुमरी बात के यकीन कर वकिल अगर मैं मर गया तो तू जी गया है अगर में जी गया तो तू मर गया अट कि अ डुरुम कि लुचिप इस नहीं है कि वहना नुक्सान नहीं कि आप कि हम ने उसका नुक्सान किया यहां क्या रहा हो तुम cela का अब अब थेी हो तुमारी जा लेना चाहता है कि मैंने ये सकी आप सुधना ढूmas है तुम्हारा कि दिमाग खराब नहीं कि दिमाग तो सही हो गया है मेरा कि मैंने तै किया कि जितने भी पाप लोगों ने मुझसे करवाएं है उसका मुआज़ा खुद भी भरूँगा और दूसरों से भी भरवाऊंगा और उनमें से एक काप भी है कि तयार रहेगा तुम सिंघाल से बात कर रहे हो सिंघाल से बात कर रहे हो तुम अपने ससुर से बात कर रहे हो तुम आप मेरे ससुर थे लेकिन आज जब काजल नहीं रही जिसकी वज़े से रिष्टा था तो अब आप मुझे इस रिष्टे की दोहाई मत दीजे बहुत सबान चल रही तुम्हारी दो ठके की नाचने वाली ने दिमाग खराब कर दिया अब वो मेरी पत्नी है इसे साब से जिस घर में आप खड़े हैं तो उसी का है रभी ये मत भूलो इस घर में दो इटे मेरी भी लगाई हुई है तो निकाल लीजे अपनी ही इटे तुम्हारी दो इटों की वज़े से मेरे सारे घर में बद्दू फैली हुई है रभी तो शाउट मिस्टर सिंगाल इससे पहले की मैं कुछ कर बैठ हूं किराब अधास कि स्वांग रचाकर भले घर की औरत बनना चाहती है आखिर चला दिया चक्कर उस बिचारे रभी पर कंसात पाजर वरत हम बजार ओरत तुम जैसों की घरे लू औरतों से तो बहतर है न तुम तो अपनी औरतों से कुछ भी मनमानी करते हो और हमें रुपए भी देते और तलवे में चाटते हो अपनी ऑगाट से बाहर में पर बेंएदीर तो चलो चैलेंज फेंकती हूं मैं तुम अरे हाथ उठाना तो दूर तूम सिर्फ एक पुरा लफ निकाल कर दिखाओ मेरे बारे में राम कसम अगर पूरे बाजार में इसी चड़ी से मारते मारते तेरे घर तक ना ले गई ना तो कच्छी नाम नहीं मेरा अगर हमत है तो बो पर पड़ेगी ना तो बेभाव की पड़ेगी बात करता है साला अरे अवकाती क्या ससरी कि कहो तो जान से मरवा दे जाए उसे लची नहीं होगी उसके लिए कि उसे है फिर उसी नाली में जाना होगा है बोटी बोटी पिकेगी उसकी क्से एक चेट करकर रेम लींग लींग कर ससल कर मरना होगा उस पत्साद को वो वोश्या ठीक ऌगी उसके लिए करो पान, मेरे नहीं जाना आरस का बीज मर ल९ह पेट पाप को ने तो हरु कि तो की ना तन्य हम ने पता है कि प्यार करे है अरे हराम की जा के बोल असलियत बता settय तो धनने वाली है नाचने वाली है तब देखो कि तब प्यार करें हो हुपने हराम की तो जैसे 25 को सीधी कर चुगाओ मैं अब तक तांगे तोड़कर डेरे में डाल दूगा ना तो भी घाटे में नहीं रहूंगा अरे ना रहे न अचने लायक बीस बच्चिस दिन भूके रहेगी तो खुद ही दिमाग्टिकानी आ जाएगा अब बॉस्री रख अच्के पगड़के तो रख पहले इस बलाक और टादो जिसकी वजह से तुना कूद रही है अचने काड़ जा और ना यहीं कर यहीं खेल जाऊंगा तानक्त यह तरी हां मेरे होने वाले बच्चे की मा मैं तो बोलू ना हुकम आप कुछ ना बोलो जी तंटना तंटन तारा चलती है क्या नो से बारा यह ले नहीं यह ले जाओ कि समालो अपना यह घर अपनी यह दुनिया है माम्मी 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 भी माम मत शोड़ के जाना मामी मेरे नहीं रह सकती नहीं जाओ ए नहीं जाओंगी ए परे प्रस्ट हैं रवी प्रस है मैंने उसे आगा किया था मेंने सिंघाल को आगा किया था मैं यूनिसीबल कमिषन अ मिस्टर सत्य प्रकष का केस फिर से खोलने जा रहा हूं इस सत्य प्रकष ने जेल में आत्म हत्या नहीं कीति कि उनकी हज्ट्या करवाई गई थी और में सफेद पोशों के काले कारणाम को सारा कच्छा चिठा कल अधालत में खोल कर रख दू हाँ पूरे सबूतों के साथ नहीं यह नहीं हो सकता रवी के पास हमारे खेलाफ जो भी सबूत हैं वो खत्मों में चाहिए सिंगाल साप, हमने तो रवी का पूरा ओफिस चान मारा लेकिन हमारे फाइले, हमारे काज़ा, स्वाफिस, सब गायब है कही हमारा नक्षा न पलट जाए खाइब ऑफिस, सम्हाफिस, सब खाइब है मां जी करन भाया ने पुलीस की हिरासत से भाग कर अच्छा नहीं किया खत्रा और बढ़ गया है हां खत्रा तो बढ़ गया है क्योंकि रवी वर्मा करन के पिता जी का केस फिर से खुलवा रहा है ताकि उन्हें जूटे कलंग से मुक्ति मिल जाएं अगर ऐसे बें कहीं करन नहीं नहीं अगर करन का सामना रवी से हो गया तो वो उसे जिन्दा नहीं छोड़ेगा क्या है क्या है क्या है क्या है कर दो, कर दो, कर दो कर दो. कि मैंने कहा था ना वकील मैं तुझे जिन्दा नहीं चोड़ूगा में करण मार डालो मुझे मुझे मार कर तुम अपनी पिता की मौत का बदला तो जरूर ले लोगे लेकिन मेरी वज़े से जो दाग उनकी चरित्र पर लगा है वो तो वही मिटेगा उसी अदालत में जहां क्या तुम मुझे चंद घंडों की महलत नहीं दे सकते कि मैं वहां जाकर उने बेगुना साबित कर दूं उसके बाद तुम जो सजा मुझे देना चाहोगे न मैं उसे हस के कबूल करनूं हां करन रवी ठीक है रहा है यह अदालत में उन्हीं लोगों का भाणडा फोने जा जो तुमारी प्रिता की मौत के भी जिम्मेदार है और वो लोग इसे आदाला तक पहुंचने नहीं दे रहे है चल अदालत दुनिया की कोई भी ताकत तुझे आदालत पहुंचने से नहीं रोख सकती जाल! कि अवे जालत पास बास बास रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ रभी बाबू रुख जाओ यहां तक आगए बहुत आगए अब इस रेखा को मत लांग ना एक रेखा ही तो लांगी थी सीता मयने आधी रामाइन दुखों में गुजर गई तुम्हारी तो वैसे ही कश्टों में कट रही है काहे को और दुखों को न्योता देते हो हाँ लाओ मुझे दे दो लाओ बात रामायन की करते हो और इतना भी नहीं जानते कि जब रावन को जलाया जाता है तो उसके साथ साथ कुम करन और मेगनाथ भी चलकर खाक हो जाते हैं पता था मुझे पहले से पता था कि अच्छी तरह से समझाने पर भी नहीं ना समझेंगे आप इसने दूसरा बंदोबस भी किया हुआ है हलो लीजे सुनिये अपनी पूजा बीटिया की प्यारी प्यारी आवास सुनिये सुनों अब यू समझ लो क्या दालत में जाकर आपने खोला नहीं के आपकी पूजा बितिया अहाहां हात हरांजअ तू क्या समझता है कि तो मोत का नंगा नाच नाचेगा तुम्हें डर्र कर अपनी इरादे बदल नूगा यू बास्तरड ह्या है अ पल्छू아 न उघ्वाह हुए पट पह rac कि ते चुछ समझ में यारा मिलॉड क्या आज कमिशनर सत्य प्रकास को चरितरवान साबित करके मिस्टर रवी वर्मा क्या हासद एक दिन खुद इसी अदालत में खड़े उकर इन्होंने कमिशनर सत्य प्रकास कि खोड़ साबित किया था और हमने इनकी जोर्दार दलिलों पर तालियां बजाई थी काश आपने वह तालिया नहीं बजाई होती है कि काश जिसकंद मैंने पहली बार जूट को जिताय था और सच को हराय था लोगों के बज़ाये मेरे मूपट थपड मारती होते तो आज प्रभूल नेलाड कि जूट बोलने वाले को तॅश्क बोने वाले को थपट अरव सब आ की थक है उस्वे सभ्सक्रण मीरी जूटी दलीलों को सुनकर लोगों लोमने वाह वाह की थी और शमृck्ष जैसे जैसे सत्रिप्रकाश जी का कतल भासी के फंदे से नहीं हुआ था उस कतल के असली मुझरिम वो थे चिनों ने फंदे बनाने वाले हाथों को खरीद कर उनका खून करने के लिए भेज दिया है भाशन बहुत हो गया मिस्टर अभी बर्मा अगर आपके पास कोई नाम है और उसके खिलाब कोई सबूत है तो पेश कीजिए वरना खा मखा अदालत का वक्त बरबाद मत कीजिए हा पापो यह बचला पापो प्लीज मैं मुचला लग पापो यह बचला लग रभी क्या बात है कुछ नहीं कि सोच्छाव धर्म इनसाफ और सचाहिक लड़ाई में गुरू ने भी अपने बच्छों को कुर्बान कर दिया था कि देखता हूं आज उसके अडालत में मेरी कुर हो पाँ हो इख डिख पाँ घर हो भाँ प्हाँ आ पाँ प्हाँ आ अ मैं अ कुर बचकο बब राओ गडे रा, चॉर बचकο कभी बच्टने चॉर बचॉर भया बच्ची को अदालत से जाओ ये अदालत शरमसार है क्योंकि इस अदालत ने कमिश्णर सत्य प्रकाश जैसे नेक, सच्चे, इमानदार इंसान के चरित्र पर दाग लगाया है हम उनके मरनो प्रांथ उनसे शमा याचना करते हैं और कभूल करते हैं कि कभी-कभी कानून भी अप्राधियों की चालाकी में उलजकर गलती कर बैठता है अदालत ये हुक्म जारी करती है कि कमिश्णर सत्य प्रकाश के खून के इल्जाम में तेजेश्वर सिंगाल को फॉरण हिरासत में लिया जाएं और इन पर बाकी मामलों के मकदमें चला जाएं रवी पूजा पापा अचल और अट आफ की इंस्पेकटर अगे मतभणा को कि अगे इगे शाच आप अगे शाच आफ क्वा शाच आफ अज़ा आगे सिर्फ हज़ा सिंगार फुजा को सूरते सिंगार अपने आपको कारी के हाले कर दो तुम यहां से बचकर नहीं जा सके भुश करो मैं कहता हूँ अज़ा अज़ा कर दो हट जा हट जान लड़के गोली मार दूगा हट जाए इस्पेक्टर बंदू फ्लैक दे और आपनोंसे कह देगा हुज़ा हुज़ा हुज़ हुज़ कि यली जी चलिए करन भाईया मेरा हिसाब फिर भी तुझ पर बाकी है वकील हां मुझे याद है लेकिन इसके लिए तुम्हें जेल से छूट के आना पड़ेगा और तू क्या समझता है कानून मुझे छोड़ देगा नहीं हां छोड़ भी सकता है बशर्थे तुम्हें को अच्छा से वकील मिले तू लड़ेगा मेरा किस तू लड़ेगा मेरा किस ना ना करके चोबारे से कुछ बोली कई वो इशारे से कुड़ी मार कई लशिकारे से दिल लेगई लूट कुवारे से चोरी चोरी जुपके जुपके कैसा चातू दाला मेरी खुल गई पटक दिनी अख जी गैली दे विच्चो कोण लंगेया किते ओह ना होवे ओचिता शक जी गैली दे विच्चो कोण लंगेया ओदी अटी मजे सीने ठक शक नी गैली दे विच्चो कोण लंगेया